नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। और हम लोग आज बात कर रहे हैं मध्यकालीन भारत में। आपने पिछले वीडियो में देखा कि मध्यकालीन भारत में हम लोगों ने अलाउद्दीन खिलजी तक की बात कर लिया था। तो आज हम लोग अलाउद्दीन खिलजी से आगे बात करते हैं और तुगलक डायनेस्टी से चीज़ों को लेकर के चलते हैं। तो सल्तनत काल में हम लोग तुगलक डायनेस्टी से तुगलक, Sayyad और Lodi तक की बात करेंगे और फिर मुगल डायनेस्टी तक हम लोग पहुंच जाएंगे, इस बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं हम लोग तुगलक डायनेस्टी। तुगलक वंश का जो टाइम पीरियड है वो देखिए 1320 से 14 से 14 है। देखिए आपको एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व कीजिए। जब previous year question paper solve करते हैं तो फिर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है कि चलो जो मैं पढ़ रहा हूँ वहाँ से क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है अगर आपको कुछ पढ़ाया जाए और वहाँ से एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व किया। एक लड़के ने मेरे, मेरे क्लास में एक लड़का बड़ा शोर मचाता था एक बार, तो मैं उसको एक दो बार डांट दिया करता था। तो मैं कहता था कि तुम क्लास मत आया करो क्योंकि तुम्हारे कारण और बच्चे डिस्टर्ब होते हैं। तो वो आके मेरे को बोला कि सर आप जो पढ़ाते हैं ना तो हमारा एग्ज़ाम का क्वेश्चन बन जाता है, मतलब जो क्वेश्चन वो लगाता था सेट पेपर वगैरह जो भी, तो वो बन जाता है। तो ये पॉइंट जब आके बोला ना तो मैं, मैं सोचा कि मैं उसको डांटूँ या फिर मैं उसका तारीफ़ करूँ या फिर, क्योंकि वो मेरा तारीफ़ कर रहा है। लेकिन फिर मैंने कहा कि ठीक है क्लास में बैठना लेकिन शोर मत मचाना। तो मैं ये बात इसलिए बोला हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जब बच्चे बोलते हैं कि एग्ज़ाम का क्वेश्चन बन जाता है या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बन जाता है तो फिर आप सही ट्रैक पे हैं, यानी कि आप सही तरीके से चीज़ों को आगे लेकर के चल रहे हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि आप previous year question paper solve कीजिए, क्वेश्चन बनेगा और जब क्वेश्चन बनेगा तो आ, क्या बोलते हैं, डाउट भी क्लियर होगा और डाउट होगा तो आप क्वेश्चन पूछेंगे भी और मैं उसका जवाब भी दूंगा, आप कमेंट करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, तो क्वेश्चन बनाइएगा तभी ये सारी चीज़ें निकल करके सामने आएगी, डाउट्स उसका सॉल्व करना, ये सारा बातें है ना। तो क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे एग्जाम का, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तुगलक डायनेस्टी की बात करें, 1320 से 14 से 14 ये तुगलक डायनेस्टी का टाइम पीरियड है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यहाँ पे है इसका फाउंडर कौन है। तो इसका फाउंडर है गयासुद्दीन तुगलक, इसका फाउंडर है जीएसटी, इसको हम बोलते हैं अपने भाषा में जीएसटी, गयासुद्दीन तुगलक है ये। ये मोहम्मद बिन तुगलक है, इसको एमबीटी बोलते हैं, एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक, ये पगला है। खैर चलिए इसके बारे में बात करेंगे। तो गयासुद्दीन तुगलक के बारे में बात करते हैं। गयासुद्दीन तुगलक फाउंडर है तुगलक डायनेस्टी का, और यहाँ पे ध्यान रखिएगा इसने एक शहर का निर्माण किया जिसका नाम था तुगलकाबाद, ये बात ध्यान रखिएगा, ये तुगलकाबाद शहर का स्थापना किया। यहाँ पे एक और बात आपको मैं बता दूं कि गयासुद्दीन तुगलक के समकालीन थे निजामुद्दीन औलिया, जो दिल्ली में आप जानते हैं निजामुद्दीन जगह है जहाँ पे निजामुद्दीन औलिया का पूरा का पूरा दरबार है। तो निजामुद्दीन औलिया, यहाँ पे मैं आपको लिख दूं दूसरे कलर से, निजामुद्दीन औलिया, ठीक है, निजामुद्दीन औलिया, ये महान सूफी संत है चिश्ती सिलसिले के, चिश्ती सिलसिले के सूफी संत है चिश्ती, ठीक है, चिश्ती सिलसिले के महान सूफी संत हैं निजामुद्दीन औलिया। तो महान संत थे और इनका गयासुद्दीन तुगलक के साथ नहीं बनता था, है ना, नहीं बनता था। तो आप लोगों ने कहावत सुना होगा, दिल्ली अभी दूर है। तो ये जो दिल्ली अभी दूर है कहावत जो आपने सुना है वो निजामुद्दीन औलिया ने लिखा था। दिल्ली अभी दूर है निजामुद्दीन औलिया ने कहा था। किसके लिए कहा था? गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा था निजामुद्दीन औलिया कि दिल्ली अभी दूर है। क्यों? क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक निजामुद्दीन औलिया से मिलने के लिए या फिर और भी कुछ बातें रही होंगी बोला था। तो निजामुद्दीन औलिया ने उनके दूत को कहा था कि मेरे घर में दो दरवाज़ा है, अगर सुल्तान पहले दरवाज़ा से आता है तो मैं दूसरे दरवाज़ा से बाहर निकल जाऊंगा। कहने का मतलब उन्होंने मना कर दिया था कि मैं सुल्तान से नहीं मिलूंगा। आ, किसने मना किया था? निजामुद्दीन औलिया ने मना किया था। तो गयासुद्दीन तुगलक जो कि उस समय बंगाल के अभियान में थे, बंगाल के अभियान, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बनता है गयासुद्दीन तुगलक के बारे में कि बंगाल का अभियान कौन किया था, तो गयासुद्दीन तुगलक। मैं लिख देता हूँ बंगाल अभियान, बंगाल अभियान, ठीक है। तो बंगाल अभियान पे थे तो उन्होंने संवाद बिठवाया कि चलो ठीक है हम देख लेंगे, मतलब देख लेंगे मतलब निजामुद्दीन औलिया को एक तरीके का धमकी दे रहे हैं कि हम देख लेंगे, मतलब समझ रहे हैं ना। तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा कि दिल्ली अभी दूर है, दिल्ली अभी दूर है सुल्तान, अभी तुम बंगाल में हो। और हुआ ठीक वही, जब वो, पूरी बात ध्यान से समझिएगा, जब वो बंगाल के अभियान से वापस आ रहा था तो रास्ते में, यानी कि दिल्ली से पहले, उत्तर प्रदेश में ही दिल्ली से पहले उसके स्वागत के लिए मोहम्मद बिन तुगलक ने लकड़ी का महल बनवाया था, लकड़ी का महल, ठीक है। तो स्वागत समारोह के दौरान ही लकड़ी का महल टूट जाता है और उसमें गयासुद्दीन तुगलक दब के मर जाता है। अब यहाँ पे दो बातें हैं। पहली बात तो लोग ये कहते हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक सुल्तान बनने के लिए गयासुद्दीन तुगलक को मार देता है, यानी कि एक षड्यंत्र था। दूसरी तरफ यह है कि चूंकि निजामुद्दीन औलिया ने ये कहा था कि दिल्ली अभी दूर हो, यानी कि दिल्ली तुम नहीं पहुंच सकते, तो सही सच में उनका बात सच हो गया और वो दिल्ली नहीं पहुंच पाए। ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो जब दोनों चीज़ों को रिलेट करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि हाँ ठीक है, ऐसा हो सकता है कि जो औलिया ने बोला वो बात उन पे पहुंच चुकी, यानी कि वो ईश्वर के जरिए वहाँ तक पहुंचा और ऐसा प्रकृति मोहम्मद बिन तुगलक के दिमाग में आया ऐसा विचार कि उन्होंने उनको षड्यंत्र करके हत्या कर दिया। तो मैं इसको दोनों को रिलेट कर देता हूं, ठीक है। चलिए, तो निजामुद्दीन औलिया और गयासुद्दीन तुगलक का आप समझ गए कि क्या उनका रिलेशन था। और निजामुद्दीन औलिया एक महान सूफी संत थे चिश्ती सिलसिले के, और दिल्ली में इनका दरबार है, आप जानते हैं, निजामुद्दीन उन्हीं के नाम पे है, निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन भी उन्हीं के नाम पे है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं, भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने लाया था, ये एग्जाम का क्वेश्चन है और ये आप हमें बताएंगे कमेंट करके कि भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने लाया था, ये क्वेश्चन का कमेंट करेंगे।
अब अगला शासक आता है मोहम्मद बिन तुगलक, 1325 से 1351 इसका टाइम पीरियड है और इसे पगला शासक कहता है, यानी इसे पागल सुल्तान कहा जाता है। ये एग्जाम का क्वेश्चन है, पागल सुल्तान कहा जाता है। पागल सुल्तान, पागल सुल्तान क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये शॉर्ट टेम्पर था और थोड़ा सा सनकी टाइप का था, ऐसा इतिहासकार कहते हैं। मूल नाम जौना खान था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, मूल नाम जौना खान था। और इसी के समय इब्न बतूता दरबार में आया था, ये क्वेश्चन भी एग्जाम का बन जाता है। और इब्न बतूता कहाँ का था? मोरक्को का रहने वाला था, मोरक्को का। तो आपका काम क्या है कि वर्ल्ड एटलस पे, यानी वर्ल्ड के जो मैप है वहाँ पे मोरक्को को ढूंढना। मेरा काम है आपको ये बता देना कि अगर स्पेन आप जानते हैं तो स्पेन के ठीक नीचे मोरक्को है, जहां जिब्राल्टर की संधि है, जिसे जिब्राल्टर का द्वार भी कहा जाता है, वहीं पे मोरक्को है। ठीक है, मोरक्को अफ्रीकी कंट्री है और स्पेन आ, आ, यूरोप का कंट्री है, लेकिन उनके बीच में एक छोटा सा जिब्राल्टर जल संधि है जो मेडिटेरियन सी है, वहाँ पे अटलांटिक ओशियन को जोड़ती है, वही मोरक्को है। तो आप आराम से ढूंढ लेंगे इसको। ठीक है, चलिए, उसी मोरक्को का रहने वाला था इब्न बतूता। कहते हैं जूता का पहने जो जूता है ना, तो व्हाइट जूता पहनता था, ऐसा कहते हैं। चलिए, तो इब्न बतूता इनके दरबार में आया था मोरक्को से, मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। अब इसे पगला क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके दरबार में अगर कोई फरियाद लेके आता था तो उसको ये नहीं पता था कि फरियाद में, मतलब जो भी हमारी प्रॉब्लम है उसका हल कैसे मिलेगा। हो सकता है कि जो फरियादी है उसी का गर्दन काट लिया जाए, या हो सकता है कि उसको बहुत सारा इनाम दे दिया जाए कि तुमने सही काम किया है। मतलब कुछ भी नहीं कहा जा सकता। ये ऐसा संकेत था कि किस बात पे इसका गुस्सा हो जाएगा और किस बात पे ये नाराज़ होगा, किस बात पे खुश होगा, इसका कहीं कोई कहना नहीं था, कहीं कुछ बात इसका नहीं होता था। ऐसा था ये शासक, ऐसा मानते हैं मोहम्मद बिन तुगलक। और पॉइंट यहाँ पर एक और क्या हो गया कि मोहम्मद बिन तुगलक जितने भी अपने जीवन में जितने भी काम किया, सभी काम इसका फेलियर रहा। तो अब चूंकि देखो, हो सकता है कि एक कप्तान अपने खिलाड़ी के वजह से हार जाए, ये पॉसिबिलिटी है, लेकिन अगर हार और जीत का पूरा स्टैटिस्टिक्स निकाला जाएगा तो उसमें कहा जाएगा कि इस कप्तान ने ये हार खाई है। तो हो सकता है कि इसके जितने भी प्लान हो उसके अधिकारियों के वजह से इंप्लीमेंट ना हो पाया हो, ऐसा इतिहासकार इनके डिफेंड में कहते भी हैं। ठीक है, हो सकता है कि जितने भी प्लान हो इसके अधिकारियों के वजह से इंप्लीमेंट ना हो पाया हो, लेकिन नाम किसका होगा? इसी का होगा ना, क्योंकि ये तो राजा है, ये सम्राट है। तो इस बात को अच्छे तरीके से आप समझिएगा।
अब देखते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में आगे। आगे हम क्या देखते हैं, ये मोहम्मद बिन तुगलक है बेटा, ये ये गयासुद्दीन तुगलक है और ये इब्न बतूता है। देख लीजिए अच्छे से फोटो, ठीक है। निजामुद्दीन औलिया के साथ इनका नहीं बनता था, ठीक है। ये पगला है और ये मोरक्को से आया है। ये कहाँ से आया है? मोरक्को से आया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसके प्रोजेक्ट को देखते हैं, इसका प्रोजेक्ट क्या था, इंपॉर्टेंट। इनका प्रोजेक्ट था द्वाब में कराधान, यानी कि द्वाब में इस कर लगाया था। अब देखिए यहाँ पे कुछ बातें, अलाउद्दीन खिलजी हम पढ़ रहे थे इससे पहले, तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में मैंने बहुत सारी बातें बताया, जिसमें एक बात यह भी था कि उसने भी द्वाब में कर लगाया था 50%, द्वाब में 50% तक क्या कर को लगाया था, किसने? खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। तो अगर अलाउद्दीन खिलजी ने द्वाब में कर लगाया था तो इसने इस कर को वसूल भी किया और व्यवस्था भी सही तरीके से रखा। अब उसी के नक्शे का, द्वाब का मतलब क्या होता है? दो नदियों का प्रदेश। जैसे कि ये देखो, ये गंगा है और इधर से यमुना आई और यहाँ पे मिल गई, ठीक है, यमुना आके मिल गई, तो ये जो पूरा का पूरा प्रदेश है ये द्वाब कहलाएगा। दो आब, दो नदियाँ, पंजाब पांच नदियाँ, ठीक है। तो द्वाब को दो नदियों का प्रदेश कहते हैं, दो नदियों के बीच के क्षेत्र कहते हैं। तो द्वाब में कराधान किया, अब इसने जब कर लगाया उस समय द्वाब में अकाल आया था, अकाल। अब बताओ, यानी कि जो पहले से जो कर था वो तो वसूल किया नहीं जा रहा है, नया कर और लगा दो, यानी कि पहले से अगर कर था दो रुपया वो वसूल नहीं हो रहा है, नया कर कितना कर दिया, दो प्लस एक बराबर, ठीक है, दो प्लस एक बराबर तीन। अब तीन रुपया कैसे वसूल होगा, दो तो वसूल हो नहीं रहा है और तीन रुपया वसूल करने के फरमान जारी हो गया, तो ये फेल हो गया। अच्छा क्या हुआ कि अब उन्होंने अधिकारियों को कहा कि जबरदस्ती कर वसूलो, कोड़े मार मार के, तो कोड़े मार मार के कर वसूलने लगा। तो जो लोग थे वहां पे द्वाब में बसे हुए, वो वहां से अपना घर, अपना परिवार, अपने परिवार वगैरह को लेकर अपना घर, अपना जमीन, अपना जगह छोड़ के भागने लगे। तो जब वो भागने लगा तो अधिकारी पकड़ पकड़ के ला करके उसको जबरदस्ती कर वसूलता था। मतलब आप समझ रहे हैं ना, पहले मारेंगे, तुम भागोगे तो तुमको पकड़ पकड़ के लाएंगे।
हालांकि सुल्तान को बाद में यह एहसास हुआ कि ये गलत था, तो जब गलत था तो उसने एक डिपार्टमेंट भी स्थापना किया जिसको दीवाने कोही या कृषि विभाग कहा जाता है, और इसने एक सिंचाई का पूरा का पूरा व्यवस्था दिया और सिंचाई कर भी लागू किया, ठीक है। हालांकि यह बाद में चल करके बात करेंगे इसके बारे में। तो दीवाने कोही कृषि विभाग था, इसमें इन्होंने बहुत सारी बात किया, यानी कि कर्ज देने लगे, फल बीजों के लिए कर्ज देने लगे, सिंचाई कर यहाँ से नहीं है, ठीक है, सिंचाई कर एफएसटी ने लागू किया था। तो बीजों के लिए कर देने लगे, हल के लिए, या फिर पूरा का पूरा व्यवस्था बनाना शुरू किया। तो ये कृषि विभाग की स्थापना किया, आगे चलकर कुछ चीज़ें करने की कोशिश की, लेकिन ये भी बेहतर नहीं हुआ, इसके बारे में बात करेंगे। चलिए, दूसरा काम था राजधानी का स्थानांतरण। राजधानी का स्थानांतरण का मतलब क्या था कि इसने राजधानी को दिल्ली से देवगिरी को स्थापना स्थानांतरण करने की कोशिश की। कहां से कहां? दिल्ली से देवगिरी। तो दिल्ली से दिल्ली से देवगिरी, देवगिरी कहां? महाराष्ट्र, या दौलताबाद इसका नाम है, दौलताबाद, दौलताबाद, ठीक है, देवगिरी या दौलताबाद, कोई दिक्कत नहीं है, इसको लिख लीजिएगा। जो जो बात मैं लिखूंगा ना उसको कॉपी में लिखना बेटा। तो दिल्ली से देवगिरी इसने अपनी व्यवस्था को लागू करने की कोशिश की। अब क्या हुआ इसने कि राजधानी परिवर्तन एक, एक पूरा का पूरा फरमान जारी किया कि जिसको तुगलकी फरमान बोलते हैं, फरमान जारी किया कि दिल्ली दौलताबाद स्थानांतरण होगा। क्यों दौलताबाद? क्योंकि इसको लगता था कि दौलताबाद सेंटर में है भारत के, और वहां से हम साउथ को भी कवर कर लेंगे, यानी साउथ में जो साम्राज्य का विस्तार नहीं हुआ है साउथ में भी साम्राज्य का विस्तार कर लेंगे, नॉर्थ तो हमारे पास है ही, और वहां से हम कब्जा कर लेंगे। कुछ इतिहासकार कहते हैं चूंकि ये पगला था तो जो दिल्ली का जनता है वो कागजों पे और पेपरों पे, अखबारों पे या कपड़ों पे गालियां लिख करके उसके महल में फेंक दिया करता था, और ये बात उसको अच्छा नहीं लगता था, तो दिल्ली के जनता को सबक सिखाना चाहता था। अब एक बात बताइए, कोई गाली लिख करके देखा तो दिल्ली के जनता को सबक सिखाने के लिए तुम राजधानी परिवर्तन कर देगा? अरे उसको पकड़ो, कोड़ा मारो, उसको सिखाओ, नहीं हो तो एक नैतिक टीचर रखो अपना, मतलब उसके एक सौ तरह की व्यवस्था हो सकते हैं, तुम राजधानी परिवर्तन कर देगा। तो ये पॉइंट यहाँ पे समझ रहे हो ना, राजधानी परिवर्तन कर दिया मतलब समझ रहे हो ना कैसा पगला है। अच्छा ये देखो, राजधानी परिवर्तन हुआ तो कुछ लोग जाना नहीं चाहा कि नहीं जाएंगे, तो जो नहीं जाना चाहा, कुछ अधिकारी या कुछ जो लोग रहे होंगे नहीं जाना चाहते, उसको जबरदस्ती बांध के ले गया। कहाँ? दौलताबाद तक, दौलताबाद तक। अब उस समय कोई एरोप्लेन तो था नहीं कि एक बार में उड़ के चला जाएगा, और पूरी राजधानी को शिफ्ट करना है तो रा, राजा का बैठक होगा, राजा का कुर्सी होगा, राजा का पूरा रसोईया होगा, राजा का पूरा रसोई घर होगा, उनकी रानी होगा, उनका परिवार होगा, मंत्रीगण होगा, सामंत होगा, पूरी व्यवस्था होगी, हथियार होगा, जखीरा होगा, सब होगा, सारा परिवर्तन होगा। यानी कि जब कारवा वहां से निकलेगा तो लगभग हजारों लोगों का कारवा निकलेगा।
तो हजारों लोगों का कारवां निकला तो राजा तो मान के चलो कि बैठ के जाएगा, उसको जो पालकी पे उठा के ले जाने वाला लेके जाएगा, ये जो व्यवस्था था। लेकिन बाकी लोग, बाकी पैदल चलते चलते भूख प्यास से बहुत सारा लोग मर गया, मतलब जो नहीं जाना चाहता था, और उसमें बहुत सारा लोग मर गया। राजा जबरदस्ती लेके गया घसीट घसीट के, तो मर गया। जब दौलताबाद पहुंचा तो वहां पर क्या देखा कि नॉर्थ में विद्रोह छिड़ गया है, खास करके नॉर्थ वेस्ट में, जो आज का पाकिस्तान का इलाका है, सिंध थट्टा वगैरह का इलाका, जहां पे इसकी मृत्यु भी हो जाती है, वहां विद्रोह छिड़ गया, इसको लगा। अब जब वहां विद्रोह छिड़ गया, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो इसने क्या महसूस किया कि दौलताबाद से अब शासन नहीं चलाया जा सकता, तो वापस चलो दिल्ली। तो फिर वापस दिल्ली आया, देखो वापस फिर दिल्ली, मतलब पहले चलो दौलताबाद, अब कहाँ चलो दिल्ली, वापस फिर दिल्ली आया। फिर दिल्ली जब वापस आया, फिर ला, फिर पूरे लाव लश्कर को लेकर के वापस आया, फिर उसमें से कई मर गया। कैसा पगलापन है, देख रहे हो ना। तो राजधानी परिवर्तन इसका फेल रहा और उसमें बहुत नुकसान हुआ, धन बल का बहुत नुकसान हुआ, धन का भी और बल का भी बहुत नुकसान हुआ, ये यहाँ पे फेल। इसके बाद इसका तीसरा क्या है, टोकन मुद्रा का शुरुआत। टोकन मुद्रा मतलब सांकेतिक मुद्रा, जो आज भी जो है ना टोकन मुद्रा ही चलता है पूरे दुनिया में, जानते हैं। कागज, अब 2000 का नोट है तो इसका मतलब थोड़ी कि वो उसमें 2000 रुपये की सामग्री लगी हुई है। अरे रिजर्व बैंक ने अप्रूव किया है, गवर्नमेंट उसका साथ दे रही है, तो वो 2000 का नोट है, बात समझ रहे हैं, यानी गवर्नमेंट उस नोट के पीछे खड़ी है कि ये 2000 का नोट है तो इसलिए मार्केट में 2000 में चल रहा है, इसी को सांकेतिक मुद्रा करता है। उस समय सांकेतिक मुद्रा नहीं था, उस मुद्रे की वैल्यू के बराबर का मुद्रा होता था, यानी कि सोने का मुद्रा था, चांदी का मुद्रा था, तो जो मुद्रा मार्केट में था उस वैल्यू को अपने आप में रखता भी था अपने पास में, उतने का सोने था वो, उतना का चांदी था। लेकिन सांकेतिक मुद्रे में क्या उतने का 2000 का नोट है, वो तो कागज का है, बनने में जो पैसा लगा उतना ही ना, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो सांकेतिक मुद्रा पूरे भारत में, पूरे दुनिया में अभी सांकेतिक मुद्रा ही चल रहा है। सबसे पहले सांकेतिक मुद्रा की शुरुआत चीन में हुई थी और वहां से सीख करके इसने भी टोकन मुद्रा यानी सांकेतिक मुद्रा को शुरुआत किया। तो इसने क्या किया, सांकेतिक मुद्रा को कांसे के सिक्के को चांदी के बराबर इसने मानने का फरमान जारी किया। इसने क्या कहा कि <clears throat> सांकेतिक मुद्रा की बात करते हैं या टोकन, इसने क्या किया, इसने कहा कि जो आ, आ, चांदी का मुद्रा है, ठीक है, उसके बदले में कांसे का मुद्रा सरकार जारी करेगी बदले में, बदले में, और कांसे की मुद्रा का जो वैल्यू मार्केट में होगा वह इक्विवेलेंट टू सिल्वर होगा।
मतलब जैसे अभी है, अभी सांकेतिक मुद्रा ही चल रहा है, यानी कि आपके 2000 का जो नोट है वो इसलिए है क्योंकि सरकार कह रही है कि ये 2000 का नोट है, आरबीआई कह रही है 2000 का नोट है तो 2000 में चल रहा है। लेकिन क्या वो 2000 का एग्जैक्ट उसमें जो खर्चा है वो 2000 है? वो पेपर, उसमें जो छपाई है, उसमें जो लिखावट है, क्या वो 2000 का है? नहीं है ना। लेकिन वो संकेत, वो सरकार उसके साथ है तो वो चल रहा है। ठीक उसी तरीके से इसने कहा कि कांसे का मुद्रा बाजार में चलेगा लेकिन वो चांदी के मुद्रा के बराबर की वैल्यू रखेगा, ये बात इसने कहा। ठीक है, पक्का। चलिए अब क्या हुआ कि जब इसने कांसे की मुद्रा को जारी किया, अच्छा दूस-, दूसरा बात क्या था कि चांदी के मुद्रा को सरकार के यहाँ जमा करा दो और बदले में कांसे की मुद्रा ले जाओ, ये बात हुआ। अब जब ये होड़ शुरू हुआ, यानी कैसे कह सकते हैं डीमोनेटाइजेशन का जो पहला प्रयास है इसी समय हमको लगता है दिखाई पड़ता है डीमोनेटाइजेशन। डीमोनेटाइजेशन विमुद्रीकरण का पहला प्रयास। कांसे के मुद्रा जमा करना शुरू हुआ, यानी सिल्वर का मुद्रा जमा करना शुरू हुआ और बदले में लोगों ने कांसे का मुद्रा लेना शुरू कर दिया। अब जब ये अफरा तफरी चल रहा था तो लोगों ने जिनके पास कांसा था, जो आ, क्या बोलते हैं, नकली नकली कांसे का मुद्रा छापना शुरू कर दिया, नकली कांसा, ठीक है, नकली कांसे का मुद्रा छापना शुरू कर दिया। अब लोग जो जिनको जाके ट्रेजरी में ट्रेजरी में जाकर के सिल्वर का मुद्रा जमा करना था और कांसा लेना था, वहां लोग कहने लगे कि अरे तुम हमसे ले लो ना, मेरे पास है, लो चांदी मेरे पास जमा कर दो, कांसे लो। अब नकली मुद्रा का प्रचलन इतना ज्यादा हो गया साम्राज्य में कि बाजार का जो अर्थव्यवस्था और मुद्रा स्फीति बहुत बढ़ गया और अर्थव्यवस्था बिल्कुल गिरने लगा, यानी कि त्राहिमाम हो गया। ऐसा त्राहिमाम हो गया कि कांसे के मुद्रा से जो दुकानदार है वो नमक देना भी बंद कर दिया। ये वैल्यू हो गया कांसे की मुद्रा का मार्केट में। कहाँ तो सरकार चाहती थी कि वो सिल्वर के बराबर का मुद्रा हो, अब कहाँ तो वैल्यू हो गया कि वो आ, क्या बोलते हैं, नमक भी उससे मिलना नहीं हुआ। तो फिर अब क्या हुआ, इस सांकेतिक मुद्रा का जो पूरा का पूरा कहानी था इसको वापस लेना पड़ा। अब इतिहासकार ये लिखते हैं कि जब सांकेतिक मुद्रा को वापस लेना शुरू किए तो सुल्तान के महल के पास कांसे के मुद्रा का ढेर लग गया और सुल्तान को जब चांदी देना शुरू किया तो उसको अपने घर का बर्तन और मूर्तियां गलवा गलवा करके चांदी देना पड़ा लोगों को। जब इस इस पूरे डिमोनेटाइजेशन को वापस लिया गया तब अब समझिए कितना क्षति है। अब कुछ इतिहासकार कहते हैं कि नहीं, सांकेतिक मुद्रा जब चला था तो उसमें एक पूरा का पूरा पहचान था जो कि उसके नस, असली और नकली होने का प्रमाण देता था, तो जो असली था उसी को वापस लिया गया, नकली को नहीं लिया गया।
तो अगर ये बात सही है तो सरकार का वहां पे कमी है, यानी कि फिर से सम्राट की एक कमी यानी एमबीटी की कमी दिखाई देती है कि अगर ये बात सही है तो लोगों तक उसने उस मुद्रा का पहचान क्यों नहीं बताया। जैसे आज हम खुद तक पहचानते हैं ना कि भाई मुद्रा का ये ये पहचान है हमारे नोट का, अगर ये है तो ये असली है, नहीं तो नकली है, ये पहचान बताता है गवर्नमेंट, बता गवर्नमेंट का काम है बताना है आपको, तो उनका भी काम होना चाहिए। पूरा अधिकारी लगा देता है कि सांकेतिक मुद्रा को पहचान, ताकि उसका कोई डुप्लीकेट न कर सके। वो तो आपने किया नहीं, तो डुप्लीकेशन तो होगा, और डुप्लीकेशन हुआ तो ये जो ये भी जो प्रोजेक्ट था ये भी क्या हो गया, फेल। तीसरा फेल, यानी कि मैंने पहला फेल क्या कहा, मैं आगे चलता हूं। पहला फेल मैंने कहा दोआब में कराधान, ये फेल हो गया क्योंकि अकाल आया था। दूसरा फेल क्यों हुआ, दिल्ली से देवगिरी गया तो दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में पूरा आंदोलन चलने लगा, फिर से देवगिरी दौलताबाद से या देवगिरी से दिल्ली आया, तो ये यहाँ पे राजधानी का फेल। सांकेतिक मुद्रा मैंने अच्छे तरीके से समझा दिया, ये भी फेल। अब खुरासान और कराचील का अभियान, अब यहाँ पर क्या है कि इन अभियानों में बहुत खर्चा हुआ, बहुत खर्चा हुआ सुल्तान का, बहुत खर्चा, लेकिन अभियान सफल नहीं रहा। क्यों सफल नहीं रहा? तो खुरासान अभियान में वहाँ पे ये एक मैसेज आया था आ, सुल्तान तक कि खुरासान जो कि ईरान वगैरह का जो इलाका, वहाँ पे आ, सरकारें बदली हैं और जनता वहाँ पर नए सरकार से खुश नहीं है, तो आप आक्रमण कर दीजिए, उसको अपने में कब्जा कर लीजिए। इसने तीन लाख की विशाल सेना खड़ा कर दिया और उसका पूरा साजो सामान घोड़ा सहित, और इसको खड़ा करने में दो एक आध डेढ़ दो साल का समय लग गया और दो साल वहां सरकार बदल गई, पूरा का पूरा सेना वैसी रह गया और सारा खर्चा बर्बाद, सेना को भंग करना पड़ा, ये बर्बाद। ठीक है। कराचील में क्या हुआ, ये बर्फ का इलाका, यानी उत्तराखंड का कुमायूं वगैरह का इलाका है, नेपाल वगैरह का इलाका, वहां पे हमला किया, शुरुआती में कुछ फायदा हुआ, लेकिन जैसे ही ठंड आ गई तो इनके सैनिक ज्यादा मरने लगे, लड़ाई से नहीं ठंड से, ये फेल। ठीक है, तो ये सारा का सारा परियोजना इनका फेल हुआ और इसलिए इनको पगला सुल्तान कहा जाता है, इसलिए इनको पागल कहा जाता है। इनके डिसीजंस एक भी सही नहीं थे। अब ये डिसीजन उनके अधिकारियों की वजह से सही नहीं थे, चाहे जो भी हो, नाम तो आपका ही आएगा क्योंकि सम्राट आप थे। दीवाने को ही कृषि विभाग, कृषि विभाग का भी कहानी आपको सुना दे। कृषि विभाग में क्या हुआ था, इन्होंने एक, एक जगह देखने को कहा अधिकारियों को, उन्होंने कहा कि ये जगह पूरा एकदम बड़ा सा जगह देखो, वहां पे खेती होगा, किसानों से खेती करवाओ और किसानों को खेती के बदले में उसको हम पैसा देंगे और फिर इससे क्या होगा, टैक्स के रूप में भी हमारे पास पैसा आएगा और अनाज भी बेचेंगे उससे भी पैसा आएगा। मतलब पूरा पूरा एक वैज्ञानिक तरीके से बात करने की कोशिश किया इन्होंने, जिसको आज समाजवाद के रूप में देखते हैं, जहाँ पे सहकारिता की नीति अपनाई जाती है कि सब मिल के खेती करेगा और जो धन होगा उसके हिसाब से बंटवारा होगा, किसानों को दिया जाएगा उसके हिसाब से, फिर राज्य की संपत्ति होगी, राज्य उसको बेचेगा, वहां से पैसा लाएगा। ये एक पूरा का पूरा सहकारिता का कहानी है। ये वहां पे शुरू करता है, अपने समय से ये हजार वर्ष आगे का सोचता है, लेकिन वहां पे जो ज़मीन देखा गया या ज़मीन जिसको चुना गया जहां पे ये प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करना था, वो बंजर निकला।
ये प्रोजेक्ट भी खत्म। तो इसका जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है वो अपने आप में, और डिसीजन मेकिंग, और जानते हैं कि कितना ये शॉर्ट टेम्पर भी था। तो ये मोहम्मद बिन तुगलक का पूरा कहानी था, जो बात हमने आपको बताया, फोटो भी आपको मैंने दिखाया था, ये बात आप समझ लीजिए, कुछ क्वेश्चन भी आपको बताया। तो दीवाने को ही कृषि विभाग किससे रिलेटेड है? मोहम्मद बिन तुगलक से, एमबीटी से, जिसे पगला सुल्तान भी कहते हैं। ठीक है, चलिए अब एमबीटी के बाद हम लोग बात करते हैं फिरोज शाह तुगलक के बारे में। फिरोज शाह तुगलक, इसको बोलते हैं एफएसटी, जीएसटी, एमबीटी, एफएसटी। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक, इसका टाइम पीरियड है तेरह सौ इक्यावन से अट्ठासी। ये शासक मोहम्मद बिन तुगलक के बाद शासक बनता है और इसने शासन व्यवस्था धर्म के जो अनुयायी लोग हैं, जिसको आप आ, मौलाना कह ले या जो भी कह ले, उसके अनुसार से ये शासन करना शुरू करते हैं, मतलब शरिया के हिसाब से शासन करना शुरू करते हैं। बड़ा कट्टर है, काम इसने बहुत अच्छा अच्छा किया है, लेकिन कट्टरता इसमें इतना ज़्यादा है कि इसको बेहतर शासक साबित करने में इतिहासकार फेल हो गए। ठीक है, चलिए इनके बारे में बात करते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक, ये एक पहला ऐसा, सॉरी फिरोज शाह तुगलक पहला ऐसा शासक है जो ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में है कि कौन ऐसा शासक है जो ब्राह्मण पर भी जजिया कर लगाया, जजिया टैक्स लगाया। ठीक है, तो कौन है ये? फिरोज शाह तुगलक। अगर हम टैक्स की बात यहाँ पे कर लिए तो कुछ टैक्स की बात यहाँ पे कर ले। ठीक है, टैक्स कौन कौन सा टैक्स था? देखो, एक था खम्स या खुम्स, ठीक है, ये खुम्स था, एक था खराज, खराज, एक था जजिया, ठीक है, एक था जकात। ठीक है, तो जो खुम्स था वो लूट का माल था, लूट का, लूट का माल था। ठीक है, लड़ाई वगैरह में जो सामान मिलते थे उसको बांट दिया जाता था। जो खराज था, खराज वो था आपका भू राजस्व, भू राजस्व था। जो जजिया था वो गैर मुस्लिमों से, तो गैर मुस्लिम उस समय कौन था? हिंदू ही था। तो गैर मुस्लिमों से लेने वा, लिया जाने वाला टैक्स था, गैर मुस्लिमों, मुस्लिमों से। ठीक है, और एक बन जाता है हमारा क्या? जकात। तो ये मुस्लिमों से उसके आमदनी का कुछ प्रतिशत था, मुस्लिमों से। आगे चल के अलाउद्दीन खिलजी, मैं जरा इस चीज को ठीक करूं, ठीक है, आगे चल करके अलाउद्दीन खिलजी जो है ना, घर ही, घर ही और चरही शुरू किया, चरही है ना, हाउस टैक्स है ये, और चारा पर टैक्स है। यह किसने शुरू किया? अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। उसके बाद सिंचाई कर लगाया किसने? एफएसटी, सिंचाई कर, तो वो हम बात अभी कर लेंगे। तो ये देखिएगा खुम्स, खराज, जजिया, जकात। तो सबसे पहले जजिया ब्राह्मणों पे किसने लगाया? फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। चलिए, तो फिरोज शाह तुगलक ने सबसे पहले ब्राह्मणों पे जजिया लगाया। ये सती प्रथा पर भी रोक करने के लिए काम किए थे, ठीक है। क्वेश्चन बन जाए तो देख लीजिएगा। एक ये एक कट्टर था, लेकिन इसके काम देखो, कर के प्रकार मैंने बता दिया, खराज, भूमिकर, जकात, जजिया, खुम्स, हके सर्व। ये हके सर्व जो है ना सिंचाई कर है और ये एफएसटी ने लगाया था। ये बाकी तीनों जो है ना जो मैंने आपको बात किया गया, ये पहले से चले आ रहे टैक्स थे, ठीक है, पहले से। लेकिन हके सर्व जो है ना सिंचाई कर, ये एफएसटी ने लगाया था, इस सिंचाई के ऊपर टैक्स था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, कई बार भी भी आई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए ठीक है, तो हम लोगों ने बात किया यहाँ पे। अब देखिए, अब इसने कुछ शहरों का निर्माण किया, वो बताते हैं। Fatehabad very very important, Hisar important, Jaunpur important. Jaunpur से क्या क्वेश्चन पूछा है कि जौनपुर जो आज जानते हैं जौनपुर जिला भी है, जौनपुर शहर किसके नाम पे है? तो जौनपुर शहर जौना खान के नाम पे है, जौना खां। और जौना खां कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक का नाम था जौना खां। और जौनपुर शहर को बसाया किसने? तो जौनपुर शहर को बसाया फिरोज शाह तुगलक ने। तो एफएसटी ने इसे बसाया, लेकिन एमबीटी के ये नाम पे है, यानी जौना खान के नाम पे जौनपुर शहर है। चलिए, फिरोजाबाद शहर, इन शहरों का इन्होंने निर्माण करवाया। जौनपुर से क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे हैं, जौनपुर शहर किसके नाम पे बसाया गया? तो मोहम्मद बिन तुगलक का नाम जौना खां था, उसके नाम पे बसाया गया। किसने बसाया? तो फिरोज शाह तुगलक ने बसाया। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे, अशोक के दो स्तंभ को इसने, दो स्तंभ को इसने मेरठ से, मेरठ से और टोपरा से कहाँ लाया? दिल्ली लाया। जैसे टोपरा जो हरियाणा में है और मेरठ जो यूपी में है, वहां से कहाँ लेके आया? दिल्ली लाया। और जब आप तुगलकाबाद के किला में और वहां जाएंगे तो आपको अशोक का स्तंभ दिखेगा, हम देख के आए हैं, ठीक है। तो मेरठ से और टोपरा से अशोक के स्तंभ को दिल्ली लाया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार बना है, इस बात को ध्यान में आप रखेंगे। तो मेरठ से और टोपरा से क्या लाया? अशोक स्तंभ लाया, ठीक है। इसने कुछ विभागों विभागों की स्थापना किया, वो देखते हैं। दारुल सफा अस्पताल है, दीवाने खैरात लड़कियों की शादी के लिए, या खैरात है तो समझ लीजिए कि दान विभाग है, ये दान विभाग, दान विभाग, ठीक है। दारुल सफा, यहाँ दवा दारू होता था, दवा होता था, दारू नहीं, अस्पताल, ठीक है। चलो, दीवाने बंदगान, बंदगान है यानी कि गुलाम विभाग है। और यहां से एग्जाम का क्वेश्चन है कि सबसे ज्यादा गुलाम किस शासक के पास था? तो अलाउ क्या बोलते हैं, एफएसटी के पास था। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा गुलाम, ठीक है, गुलाम कहते हैं कि एक लाख अस्सी हजार गुलाम इसके यहाँ काम करते थे। एक लाख अस्सी हजार गुलाम इसके यहाँ, आप समझ लीजिए कितना बड़ा गुलामों की संख्या थी। तो सबसे ज्यादा गुलाम किसके पास है? फिरोज शाह तुगलक के पास है। और उसने एक डिपार्टमेंट भी बनाया, दीवाने बंदगान। बंदगान से याद रखिए, बंदगान गुलाम, बंदा बंदगान। दारुल सफा, दारू से याद रखिए, दवा दारू है ना, अस्पताल। खैरात, खैरात से याद रखिए, दान विभाग है। इस्तिहाक पेंशन विभाग है, ये भी ध्यान रखिएगा, पेंशन विभाग वीवीआई है, एग्जाम का क्वेश्चन पूछते हैं, पेंशन विभाग, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं इसके बारे में, आ, आ, किसके बारे, फिरोज शाह तुगलक के बारे में। फिरोज शाह तुगलक के बारे में अगला पॉइंट अगर हम बात करें, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, तो सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण करवाया, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण किया, नहरों का निर्माण, ठीक है, नहरों का निर्माण, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है, याद रखिएगा, नहरों का निर्माण। सबसे ज्यादा बागों का निर्माण करवाया, सबसे ज्यादा बगीचा लगवाया, बगीचा, बगीचा निर्माण किया, बगीचा का निर्माण, ठीक है। कहते हैं कि इसके बगीचा से साल में दो लाख टंके का आमदनी होता था। दो लाख टंके की आमदनी का मतलब दो लाख चांदी के सिक्के साल में, कितनी बड़ी आमदनी है अब सिर्फ बगीचा से। कहते हैं कि बारह हजार बगीचा लगवाया था, बारह हजार बगीचा, आप समझ लीजिए। और जो नहरों का निर्माण है वो आज के डेट में पाकिस्तान और पंजाब के जो क्षेत्र है वहां पे सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण करवाया था, नहरों का जाल बिछा दिया था। कहते हैं कि नहरों का जाल किसने बिछाया, तो फिरोज शाह तुगलक। ये क्वेश्चन एग्जाम का आता है। उसके बाद सबसे ज्यादा गुलाम किसके पास था, तो फिरोज शाह तुगलक, एक लाख अस्सी हजार गुलाम था, ठीक है। ये सारी बातें आप ध्यान रखिएगा फिरोज शाह तुगलक में। इसने बहुत सारे शहर का निर्माण किया, फिरोज शाह, फिरोज हिसार, फिरोजाबाद, जिसमें जौनपुर सबसे इंपॉर्टेंट है, ये बात याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक के बारे में। फिरोज शाह तुगलक के बारे में याद रखिएगा कि ये कट्टर था, इसने एक नया आ, आ, क्या बोलते हैं सिंचाई कर लगाया जिसे हके सर्व कहा जाता है। ये बात फिरोज शाह के तुगलक में के बारे में याद रखिएगा। तो फिरोज शाह तुगलक बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप उसके बारे में। फिरोज शाह तुगलक के बाद हम लोग देखते हैं तेरह सौ अंठानवे में सुल्तान नसरुद्दीन महमूद शाह तुगलक, कोई काम का नहीं है, बस इसको इसलिए याद रखना क्योंकि इसके समय में तैमूर ने भारत पे आक्रमण किया था, बस इसलिए याद रखना। तो चंगेज ने भारत पे आक्रमण किया था किसके समय में, मैंने पढ़ाया है पिछले वीडियो में, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश। और तैमूर ने भारत पे आक्रमण किया किसके समय में, तो नसरुद्दीन, नसरुद्दीन, ठीक है। और इस दोनों का जो, इस दोनों का जो वंशज है उसका नाम है बाबर। और इसने भारत पे आक्रमण किससे किया, किस समय? इब्राहिम Lodi, जिसके बारे में बात कर लेंगे। तो तैमूर का और आ, क्या बोलते हैं चंगेज का, दोनों का वंशज होता है बाबर, और इब्राहिम Lodi के समय में इसने आक्रमण किया। तो आप समझ रहे हैं कि भारत में आक्रमण किसके समय में कैसे हुआ, वो सब मैंने लिखा है। एग्जाम का क्वेश्चन बनते हैं, मोस्ट वीवीआई है, याद रखना, जैसे मैंने लिखा वैसे लिख लो, ठीक है। मतलब अगर लिखने में बड़ा इंपॉर्टेंट। और सबसे बड़ी बात कि ये किसके समय में हुआ, तो नसरुद्दीन के समय में, ठीक है। चलिए आगे अब बात करते हैं Sayyad डायनेस्टी के बारे में। नया डायनेस्टी शुरू हो जाता है Sayyad. सिर्फ नाम याद रखना, कोई किसी काम का नहीं है, कोई किसी काम का नहीं। तब ना देखो तीस साल में डायनेस्टी खत्म, पैंतीस साल में। खिजर खां फाउंडर है, खिजर खान, बस यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ देगा, फाउंडर कौन है, खिजर खां फाउंडर, ठीक है, संस्थापक है खिजर खां। उसके बाद मुबारक खां, मोहम्मद शाह, आलम शाह। यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछते बताए, कुछ पूछने के लिए तो कुछ है नहीं, किसी काम का तो है नहीं, तो अरेंज करने के लिए क्वेश्चन पूछ देते हैं, टाइम पीरियड से अरेंज करने के लिए कि टाइम पीरियड में इसको अरेंज करो, वो क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब कुछ नहीं पूछने के लिए तो क्या करेगा, यही पूछेगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हम लोग बात करते हैं Lodi डायनेस्टी, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार क्वेश्चन है। इसके संस्थापक है बकलोल Lodi. यहाँ पे देखो, अच्छा बहलोल है क्या, सॉरी बहलोल है, तो बहलोल Lodi इसके संस्थापक है और इसने Lodi डायनेस्टी की स्थापना किया था, ठीक है, कोई काम का नहीं है। बहलोल Lodi के बाद जो इंपॉर्टेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट Lodi में है सिकंदर Lodi, सबसे इंपॉर्टेंट है लोधियों में सिकंदर Lodi. सिकंदर Lodi के बारे में पॉइंट क्या है अगर वो मैं आपको बता दूं तो इसने आगरा शहर को निर्माण किया और आगरा को अपना राजधानी भी बनाया, यानी कि राजधानी भी आगरा को बनाया, ये बात ध्यान में रखिएगा, और आगरा शहर का निर्माण कराया। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है सिकंदर Lodi. और सिकंदर Lodi के बारे में यह है कि इसने जमीन को नापने का पैमाइश बनाया और उसे कहते हैं गजे सिकंदरी। जो आज का गज है वो इसी का दिया गया है, गजे सिकंदरी, याद रखिएगा, जमीन मापने का पैमाइश। और इसके बारे में एक और पॉइंट है कि ये कविता भी लिखता था, गुलरुखी नाम से, गुलरुखी नाम से कविता भी लिखता था। तो सिकंदर Lodi बहुत इंपॉर्टेंट है, आगरा शहर का निर्माण करवाना और आगरा को अपना राजधानी बनाया, इसलिए सिकंदर Lodi इंपॉर्टेंट है। सिकंदर के बाद आते हैं इब्राहिम Lodi, कोई काम का नहीं है, Lodi वंश का अंतिम शासक है और बाबर ने इसी समय आक्रमण किया था और बाबर के आक्रमण के बाद Lodi डायनेस्टी की समाप्ति हो जाती है और Lodi डायनेस्टी के समाप्ति होने के बाद मुगल वंश का स्थापना हो जाता है, मुगल वंश का। तो यह है आपका सिकंदर Lodi और यह है आपका अमीर खुसरो, तो अमीर खुसरो के बारे में बात कर लेंगे। तो ये है सिकंदर Lodi, याद रखिएगा। और इब्राहिम Lodi लास्ट है Lodi डायनेस्टी का। तो यहाँ पे सल्तनत काल के अंतिम शासक को हमने देख लिया जो Lodi है, इब्राहिम Lodi है। तो सल्तनत काल की जब हम बात किए थे तो हमने कहा था कि उसका पहला शासक, उसके संस्थापक यानी कि गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक है और अंतिम शासक में Lodi का सबसे लास्ट इब्राहिम Lodi है। और यहाँ पे सल्तनत समाप्त होता है और एक नए राजवंश की शुरुआत होती है 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम लड़ाई से, और वो बाबर होता है। अब आगे थोड़ा सा अमीर खुसरो के बारे में हम लोग बात कर ले। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो भारतीय संस्कृति में सबसे इंपॉर्टेंट है। इसे तोताए हिंद कहा जाता है। तोताए हिंद, देखो तोताए हिंद कहा जाता है, एग्जाम का क्वेश्चन बना है, ठीक है। और ये सात सरकारों का, सात शासनों का शासन देखा, शासकों का शासन देखा था, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है, ये बात ध्यान रखिएगा। और इसके बारे में अगला पॉइंट क्या है कि ये निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। कहते हैं कि जब निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु हुई और अमीर खुसरो को पता चला, तो अमीर खुसरो को पता चलते ही उसको भी मृत्यु हो गई। और जहां निजामुद्दीन औलिया का कब्र है वहीं पे पास में अमीर खुसरो का भी कब्र है, याद रखिएगा। वहां जब जाएंगे किसी से पूछेंगे तो आपको बता देंगे, ठीक है। इसलिए वहाँ पे दो चादर देते हैं, चादर खरीद मैं गया था एक बार, ठीक है, तो निजामुद्दीन औलिया पे भी और अमीर खुसरो पे भी चढ़ाने के लिए। चलो ठीक है। अमीर खुसरो उर्दू भाषा के डेवलपमेंट में बहुत योगदान दिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है उर्दू भाषा को लेकर के। इन्होंने तबला और सितार का आविष्कार किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसने ख्याल गायकी को शुरुआत किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हैं अलग अलग एग्जामिनेशन में कि भारत में उर्दू भाषा का डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा योगदान किसने दिया था? अमीर खुसरो। बहुत बहुत बड़ा नाम है अमीर खुसरो। भारतीय संस्कृति, भारतीय म्यूजिक और भारतीय जो आचार व्यवहार है उसमें अमीर खुसरो का नाम बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा नाम है। ये यूपी के एटा जिले से बिलोंग करते थे। कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में वर्तमान में जो एटा जिला है वहां से बिलोंग करते थे ये, उत्तर प्रदेश से अमीर खुसरो। उर्दू, तबला, सितार, सात शासक, तोताए हिंद, ये सब याद रखिएगा अमीर खुसरो के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसी समय, या खास करके एमबीटी के समय, मोहम्मद बिन तुगलक के समय, एमबीटी के समय में एक Vijayanagar साम्राज्य बना था। Vijayanagar साम्राज्य जिसके संस्थापक थे हरिहर और बुक्का, और इसकी राजधानी हम्पी। और हम्पी जानते हैं आपकी यूनेस्को का धरोहर है, हम्पी है ना, यूनेस्को का धरोहर है हम्पी। तो Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का करते हैं। हम Vijayanagar साम्राज्य के बारे में बात कर रहे हैं, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। Vijayanagar और Bahmani दोनों के बारे में बात कर लेंगे। तो हरिहर और बुक्का जो Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना करते हैं, राजधानी हम्पी होता है, इसके बारे में हम बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सबसे पहले पॉइंट जो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि Vijayanagar साम्राज्य में किन किन राजवंशों ने शासन किया। यहाँ पे लिखा हुआ है दोनों तरफ, हिंदी इंग्लिश दोनों में, सालुब वंश, संगम वंश, तब सालुब, तब तुल्लुब, तब आराबीडू, ठीक है। संगम, सालुब, तुल्लुब, आराबीडू। और यहाँ से अरेंज करने के लिए भी क्वेश्चन पूछ देते हैं, अरेंजमेंट का भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे बात करना शुरू करते हैं संगम डायनेस्टी से, Vijayanagar साम्राज्य का। राजधानी मैंने क्या बताया, राजधानी बनाया Vijayanagar, हम्पी, ठीक है। संगम डायनेस्टी पहला है। ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि Vijayanagar का पहला वंश कौन सा है, फर्स्ट है पहला वंश, तो वो कौन है, संगम है, याद रखिएगा, पहला वंश संगम है, ठीक है। संस्थापक है हरिहर बुक्का, हरिहर प्रथम है, फिर बुक्का प्रथम, फिर हरिहर द्वितीय। हरिहर द्वितीय ने गोवा को Bahmani से छीना था, हरिहर द्वितीय ने। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो ये वीवीआई है। क्योंकि इसी के कंटेम्प्रेरी Bahmani भी थे, जो कि हम आगे देखेंगे। Bahmani जो हसन गंगू जिसके संस्थापक थे Bahmani, ठीक है। तो उसके बाद देवराय प्रथम बहुत इंपॉर्टेंट है, देवराय प्रथम और देवराय द्वितीय बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा। और किस लिए क्वेश्चन पूछा पता है, देवराय प्रथम किस वंश के थे, तो संगम वंश के, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन देवराय द्वितीय, तो भी संगम वंश के, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन निकोलो कोंटी किसके समय आया था और कहाँ का यात्री था, तो निकोलो कोंटी तो <clears throat> यात्री था इटली का, और किसके समय आया था, तो देवराय प्रथम के समय में। अब ऑप्शन में देवराय प्रथम और देवराय द्वितीय दोनों रहेगा और आपको यहाँ पे टिक करना है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है और ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो निकोलो डिकोंटी इटली, देवराय प्रथम। देवराय द्वितीय <clears throat> इसके समय अब्दुल रज्जाक आया था, तो देवराय द्वितीय, द्वितीय रज्जाक, द्वितीय रज्जाक प्रथम कोंटी, द्वितीय रज्जाक प्रथम कोंटी। तो देवराय प्रथम कोंटी, फिर देवराय द्वितीय रज्जाक। रट्टा मार लो, कुछ भी कर लो, इसको याद कर लो, क्वेश्चन पूछे हैं। तो देवराय द्वितीय के समय कौन आया था, अब्दुल रज्जाक आया था भारत में। और देवराय प्रथम के समय Niccolo de Conti. Niccolo de Conti कहाँ का रहने वाला था, इटली का रहने वाला था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एम भी वी आई। चलो आगे, साल्लू वंश संस्थापक है साल्लू नरसिंह, किसी काम का नहीं है, सिर्फ नाम का है। साल्लू वंश संस्थापक साल्लू नरसिंह। उसके बाद आते हैं तुल्लू वंश, संस्थापक है वीर नरसिंह, दोनों का नाम नरसिंह है तो इसको ध्यान में रखना आसान होगा। तुल्लू वंश के सबसे और पूरे Vijayanagar साम्राज्य का सबसे बेहतरीन शासक है krishnadevaraya, के डी आर। krishnadevaraya सबसे बेहतरीन शासक है, के डी आर krishnadevaraya सबसे बेहतरीन। ध्यान रखिएगा, krishnadevaraya का बात बताते हैं, इसके दरबार में अष्ट दिग्गज रहते थे, अष्ट दिग, अष्ट प्रधान, अष्ट दिग्गज, सॉरी अष्ट दिग्गज, मैंने पहले भी अष्ट प्रधान, अष्ट दिग्गज, नवरत्न के ऊपर वीडियो बना चुका हूं। और इनके दरबार में रहते थे तेनाली रामन, तेनाली रामन इनके दरबार में रहते थे, याद रखिएगा, कृष्णदेव राय के दरबार में। चलिए कृष्णदेव राय के बारे में बात करते हैं। इन्होंने हजारा राम मंदिर और विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया, याद रखिएगा कृष्णदेव राय का। मैंने जितने भी लिखा है ना एग्जाम का, कृष्णदेव राय इतना इंपॉर्टेंट, सब कुछ कुछ मत पढ़ो, थोड़ा सा पढ़ते हुए और कृष्णदेव राय पे अटक करके और अच्छे से उनको पढ़ लो एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अष्ट दिग्गज मैं सबको इंपॉर्टेंट लगाऊंगा, सबको बहुत इंपॉर्टेंट है। वीवीआई निकोलो डिकंटी देवराय प्रथम इंपॉर्टेंट है, अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय इंपॉर्टेंट है, संगम वंश का, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तेनाली रामन। हजारा मंदिर इंपॉर्टेंट है, विट्ठल स्वामी मंदिर इंपॉर्टेंट है। किसने बनवाया? आ, किसने बनवाया? तो कृष्णदेव राय ने बनवाया, ठीक है। फोटो भी दिखाऊंगा। ये जो इतना बार क्वेश्चन पूछा है, उनका एक किताब जो तेलुगु में लिखे हैं अमुक्त मालद्या, बहुत बार पूछे, इतना बार पूछे हैं कि मतलब जिसका कोई हिसाब नहीं, और हर एग्जाम में पूछा है अमुक्त मालद्या, वीवीआई है, मोस्ट वीवीआई। अमुक्त मालद्या उनके किताब का नाम है, कृष्णदेव राय के किताब का नाम है, ठीक है। इनके एक और किताब है जामवंती कल्याणम जो संस्कृत में है, लेकिन तेलुगु का जो अमुक्त मालदा है वो एकदम आउट ऑफ द वर्ल्ड है, इतना बार क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखो, बारबोसा और डोमिंगो पायस भारत के दौरे पे आया था केडीआर के समय में। तो भारत के दौरे पर जो लोग आए थे उसको अगर एक तरीके से हम यहाँ पे थोड़ा सा आपको सजाएं तो कुछ इस तरीके से सजता है, जरा मैं बता दूं। सबसे पहले फाहियान, हुएनसांग, ठीक है, Niccolo Conti, Abdur Razzaq, Barbosa, Domingo Paes, ठीक है। इसी समय एक और है इत्सिंग, हुएनसांग के आसपास ही आते हैं इत्सिंग, ठीक है। ये सब, ये सारे आते हैं भारत। उससे पहले है हमारा मेगास्थनीज, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। फायान किसके समय में आया था ये आप हमें बताएंगे, हुएनसांग किसके समय में आया था ये आप हमें बताएंगे, निकोलो डिकोंटी ये किसके समय आया था मैंने बताया, प्रथम देवराय प्रथम। अब्दुल रज्जाक किसके समय आया था, देवराय द्वितीय, ये मैंने बताया। ये दोनों किसके समय आया था, केडीआर। क्वेश्चन याद में रखना, फायान और हुएनसांग आपको बता ही देता हूं यार, हर्ष और चंद्रगुप्त द्वितीय, याद रखिएगा, ठीक है। ये जो लोग आए हैं हमारे यहाँ उसका पूरा का पूरा लिस्ट है।
तो विट्ठल स्वामी मंदिर और ये सब बात बता दी है, बारबोसा और डोमिंगो पायस भारत के दौरे पे आया था, ये बात हमने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये है हमारा krishnadevaraya, के डी आर, के डी आर है ये हमारा krishnadevaraya, देख रहे हो ना। और ये है आपका विट्ठल स्वामी मंदिर, और यह है हजारा राम मंदिर, और यह है के डी आर। बहुत इंपॉर्टेंट शासक है, वी वी आई है सब एग्जाम के लिए, ठीक है, इसको छोड़ के नहीं जा सकते हैं। डोमिंगो पायस और बारबोसा पक्का। निकोलो डिकोंटी देवराय प्रथम, निकोलो और आ, क्या बोलते हैं अब्दुल रजाक देवराय द्वितीय। निकोलो डिकोंटी का, निकोलो डिकोंटी कहाँ का? इटली का, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे आता है बहमनी, सॉरी अच्युत देवराय नुनीज भारत आया था, नुनीज यहाँ पे फिर आ गया देखो Achyut Devaraya Nuniz. Sadashiv Raya battle of Talikota बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है। किस लिए एग्जाम में क्वेश्चन है? 1565, इसे राक्षस तंगड़ी का युद्ध कहा जाता है। बैटल ऑफ तालिकोटा बड़ा इंपॉर्टेंट है, किस लिए इंपॉर्टेंट है वो मैं बताता हूं, क्योंकि बैटल ऑफ तालिकोटा जिसे राक्षस तंगड़ी का युद्ध भी कहा जाता है, इसी युद्ध के बाद Vijayanagar साम्राज्य तहस नहस हो गया और उसके बाद जो बचा वो बस ध्वंसाशेष है और कुछ नहीं है। Vijayanagar साम्राज्य तहस नहस हो गया इसी युद्ध के बाद। और किसके साथ युद्ध हुआ था? तो Bahmani के साथ युद्ध हुआ था। दरअसल Bahmani पांच भागों में बढ़ जाता है, बरार, बीदर, अहमदनगर, बीजापुर, और उन चारों पांचों ने मिलकर के और हमला किया था Vijayanagar पे। और उस समय Vijayanagar के शासक थे सदाशिव राय, और फिर वो हार जाते हैं और फिर वहां पे Vijayanagar साम्राज्य का पतन शुरू हो जाता है। एक नया डायनेस्टी तो आता है, आराबीडू डायनेस्टी, जिसको तिरुमल ने स्थापना किया था, लेकिन बस ये नाम मात्र का होता है। तो राक्षस तंगड़ी का युद्ध जो 1565 में हुआ था, जो तल्ला काटी, जिसको तालिकोटा युद्ध भी कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भारत में युद्ध के मामले में, क्योंकि यहाँ से परिवर्तन होता है और चीज़ें बदल जाती हैं। और फिर वहाँ पे हम्पी जो एक महान धरोहर आज भी यूनेस्को का है, उसका विघटन हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा जो बात मैंने आपको बताया, और जो लोग आए उसके बात कीजिएगा, उसमें एक नुनीज जोड़ लीजिएगा। अच्युत देव राय के समय में नुनीज आया था। अच्छे से लिखना, अगर मैंने अच्छे से नहीं लिखा तो आप तो अच्छे से लिखो, वीडियो को देख के रोक के अच्छे से लिखो, छोड़ना नहीं है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं, हम लोग बात करते हैं Bahmani के बारे में। bahmani kingdom, इसके संस्थापक है, नाम तो लिखा हुआ है लेकिन हसन गंगू इसको बोला जाता है, हसन गंगू, अब अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ऐसा कहा जाता है, लिखा हुआ है, लेकिन हसन गंगू कहा जाता है। एक, इसका राजधानी है गुलबर्गा। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, याद रखिएगा। गुलबर्गा इसके राजधानी है, याद रखिएगा। हसन गंगू इसके फाउंडर है। Bahmani और Vijayanagar साम्राज्य के बीच में प्रतिद्वंदिता था, किस बात का वो भी मैं बताता हूं। पहले ये बता दूं कि <clears throat> चलो मैं बताता हूं पहले Bahmani और Vijayanagar साम्राज्य के बारे में। देखिए आराम से समझिए, ये है Bahmani और ये है Vijayanagar साम्राज्य और ये है कृष्णा नदी और ये है कृष्णा नदी का ट्रिब्यूटरीज तुंगभद्रा और ये है द्वाब किसका किसका द्वाब है? कृष्णा और तुंगभद्रा का, ठीक है। तो कृष्णा तुंगभद्रा के द्वाब को लेकर के Bahmani और Vijayanagar में लड़ाई था। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि Bahmani और Vijayanagar में लड़ाई किसको किसको लेकर के थे, तो कृष्णा और तुंगभद्रा के द्वाब को लेकर के Bahmani और Vijayanagar के बीच में लड़ाई था। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिए, इसको जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, तो bahmani kingdom पहले एक हुआ करता था, बाद में Bahmani अलग अलग भागों में बट गया, जिसमें बरार, बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर, ठीक है, इन भागों में बट गया। इसको याद रखिएगा, बाजार, बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर। और तालीकोटा के युद्ध में ये सारे मिल गए थे और सब मिलकर के किसको हराया? Vijayanagar साम्राज्य को हराया, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा एक छोटा सा पॉइंट आपको बताते हैं, ठीक है। और वो पॉइंट ये है कि ये है आपका गोल गुंबज, एग्जाम का क्वेश्चन है, किसने बनवाया? मोहम्मद आदिल शाह ने। और यह है आपका चार मीनार हैदराबाद में, और हैदराबाद का शहर का भी स्थापना इन्होंने ही किया था, कुली कुतुब शाह। तो ये चार मीनार की भी स्थापना किया और हैदराबाद शहर का भी निर्माण किया कुली कुतुब शाह, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम इस वीडियो को रोकते हैं और इसके बाद हम लोग मुगलों को शुरू करेंगे। आप एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, जरूर सॉल्व होगा एग्जाम का क्वेश्चन। तो thank you, thank you very much.